दोस्तों नमस्कार, मैं सौरभ गोस्वामी। चुनावी माहौल है और चुनावी माहौल के बीच में कोरोना का कोरोना का डर है, ओमिक्रॉन का डर है, नई गाइडलाइन भी आई है। हमारे साथ ऐसे व्यक्तित्व हैं जो डॉक्टर हैं, नेता भी हैं, टिकट की दावेदारी भी उन्होंने Lalitpur सदर सीट से की है। उनसे आज हम लोग चर्चा कर रहे हैं कैसे कोरोना को देखते हैं और कैसे राजनीति को देखते हैं। डॉक्टर राजकुमार जैन जी हमारे साथ हैं। डॉक्टर साहब स्वागत है आपका।
हाँ, thank you.
डॉक्टर साहब, कोरोना को कैसे देख रहे हैं आप?
देखिए सौरभ जी, कोरोना तो पिछले दो साल का अनुभव हमारे साथ है, बीस और इक्कीस का, और अब पूरी देश की जनता कोरोना को समझ चुकी है। बच्चा बच्चा जानता है कोरोना में हमें क्या नहीं करना, क्या करना। उसके बाद भी बार बार जनता गलती करती है और कोरोना का ये जो थर्ड वेव अभी आया है, ये उसी का परिणाम है। शासन प्रशासन तो हमेशा चेतावनी देता है, मजबूरी बस कुछ गतिविधियां भी ऐसी चलती रहती हैं, जैसे कि चुनाव हुए, शादियां हुई, है ना, लोगों के आयोजन हुए, तो ये सब फेस्टिवल जैसे भी दिवाली आया, क्रिसमस आया, न्यू ईयर आया, तो ये सब आ, सभी चीज़ें मिल करके और एक इसका एक कारण बनती हैं। तो अब तो कोरोना आ गया है, अब इस पर कैसे हम रोक लगाएं कि ये और ना फैले। हमारे पास पुराने बहुत अनुभव हैं, प्रशासन के पास भी हैं, जनता के पास भी हैं, चिकित्सकों के पास भी हैं, और इन सब का फ़ायदा, साथ में वैक्सीनेशन का फ़ायदा हमको अभी मिल रहा है। जो आज अभी ओमिक्रॉन वेरिएंट जिस तरह से अभी आ, हमारे देश में भी आ गया है और डेली इसके केसेस बढ़ रहे हैं, लेकिन चूँकि वैक्सीनेशन हो चुका है, मोस्ट मतलब जितने जो लोग एक्सपोज हो रहे हैं तो वो सब वैक्सीनेटेड हैं ऑलमोस्ट, उनको माइल्ड डिसीज हो रही है। और यही कारण है कि अभी वो अफरा तफरी नहीं है, आईसीयू की ज़रूरत नहीं है, लोगों को ऑक्सीजन की ज़रूरत नहीं है, अभी डेथ रेट भी उतना नहीं है।
डेथ की इतनी रेशियो नहीं बढ़ रहा
और भगवान करे कोरोना की थर्ड वेव इसी तरह से निकल जाए, लोग जो है त्रस्त ना हो।
ना बढ़े।
पुराने अनुभव बहुत कष्टदायी हैं, हमने बहुत अपनों को खोया है।
डॉक्टर साहब, कोरोना के साथ साथ राजनीति को कैसे देख रहे हैं? क्योंकि चुनाव सामने है और कोरोना ही काल में हम लोगों को चुनाव भी लड़ना है, नए मुख्यमंत्री को भी चुनना है।
बिल्कुल, देखिए क्या है कि ये सब चीज़ें पिछले पाँच साल का जो कार्यकाल था वो पूरा होने जा रहा है। सरकार की मजबूरी है, चुनाव आयोग की मजबूरी है, पाँच साल पूरे होना, उनको नई विधानसभा का गठन करना है, तो ये कुछ अवश्यंभावी चीज़ें हैं। और चुनाव आयोग ने प्रशासन के साथ, शासन के साथ मिलकर के जो नई गाइडलाइंस तय करी हैं वो बहुत काबिल तारीफ़ हैं। जिस तरह से गाइडलाइंस हैं कि दो और पाँच की संख्या उन्होंने निर्धारित की है, कहीं कोई रैली का आयोजन नहीं, सभी रोक लगी हुई है और इसका सभी पार्टियां अक्षरशः पालन कर रही हैं। तो इस हिसाब से देखा जाए तो अगर जनता अपने वोट का इस्तेमाल ज़रूर करे सावधानी के साथ तो चुनाव अच्छा रहे।
डॉक्टर साहब, हम जैसे आपको जानते हैं, हम आपकी जब भी स्टेटमेंट सुनते हैं और लोग भी इस प्रकार की चर्चा करते हैं, आप मुखर वक्ता की तरह हैं।
तो मौजूदा सरकार के सात साल केंद्र में और वर्तमान में जो अपने उत्तर प्रदेश में सरकार उसके पाँच साल, किस तरीके से देख रहे हैं देश और प्रदेश कितना बदल गया?
देखिए, आपने अगर केंद्र सरकार की बात की है तो हमारे यशस्वी प्रधानमंत्री माननीय श्री मोदी जी का कोई मुकाबला नहीं है और वो हमारे दिलों में छा गए हैं। मैं तो मेरे तो ना आइडियल हो गए हैं। जीवन जीने की उनकी जो खुद की कला है और काम करने की, आप देखिए उनको, उनके अंदर के उत्साह को, उनकी पॉजिटिव, मैं युवाओं को उदाहरण देता हूँ मोदी जी मोदी जी की जो पॉजिटिव एनर्जी है ना, उसे लोगों को सीखना चाहिए। और जिस तरह से उन्होंने देश में कुछ ऐसे कठोर निर्णय लिए हैं जिनको पुरानी सरकारें नहीं कर पाई जिन कामों को, और उन कामों को देश ने सराहा है। देश प्रगति के रास्ते पर हम सभी सुरक्षित हैं। जहाँ तक हमारी विदेश नीति है वो बहुत अच्छी है। कोई अभी इस समय किसी देश से हमको ऐसा कोई खतरा नहीं है। और मोदी जी जो भी कार्य कर रहे हैं, अभी तो मेरे को बहुत समय लगता है मोदी जी को भी जनता और समय देगी और जितनी हमारे देश की ज़रूरतें हैं वो सब जल्दी पूरी हों, ऐसी मेरी इस सरकार के साथ शुभकामनाएँ।
डबल इंजन की सरकार के पाँच साल उत्तर प्रदेश के।
देखिए, अगर केंद्र और प्रदेश दोनों में जब पाँच साल से भी बीजेपी सरकार, भाजपा सरकार है, तो पिछले पाँच साल में भाजपा सरकार ने बहुत सारे ऐसे काम किए हैं जो पुरानी सरकारें नहीं कर पाई। हमारे यहाँ आप देखिए, हर ज़िले में मेडिकल कॉलेज खुल गया है। जो पंद्रह मेडिकल कॉलेज थे उनकी जगह आज साठ मेडिकल कॉलेज का काम चल रहा है और जल्दी ही वो शुरू हो जाएंगे। ऐसे ही आप देखिए जगह जगह एयरपोर्ट खुल रहे हैं। हमारे Lalitpur में भी आप देखिए, Lalitpur को हम पहले कितना पिछड़ा कहते थे, अभी भी आज की स्थिति में तो पिछड़ा है, लेकिन जब ये सब सरकार की जो ये योजनाएं लागू हो जाएंगी तो आप देखेंगे Lalitpur को एक नए रूप में देखेंगे।
पिछड़ा कह रहे अब दो ढाई साल में बन के तैयार हो जाएँगे।
Lalitpur भी देश के नक्शे पर एक अच्छा नाम उभर के आएगा। यहाँ एयरपोर्ट होने से कनेक्टिविटी यूपी और एमपी की कनेक्टिविटी भी बहुत अच्छी है। यूपी जो आसपास के एमपी के शहर हैं वो सब यहीं से एयरपोर्ट की अपनी फैसिलिटी लेंगे। प्लस जो आपने जिक्र किया बल्क पार्क जो है ना मड़ौरा सैदपुर एरिया में बन रहा है हमारे ज़िले में, उससे उस तरफ का जो पूरा रोड का विकास है, सड़कों का विकास है, वहाँ के आसपास के गाँवों का विकास है, प्लस हमारे यहाँ जो इतने सारे उद्योग जब लगेंगे तो कुछ लोगों को रोज़गार भी मिलेगा और उन गाँव में बाहर से पैसा भी आएगा, बाहर के लोग आएंगे, पैसा भी आएगा।
बर्फ़
अभी हमारे जो ज़िले की आमदनी है वो मुख्यतः कृषि पर है, या वो पहले माइंस थी, या लोगों की सैलरी आती गवर्नमेंट से, तो इस तरह की ना अब आय के स्रोत बहुत सीमित रहे हमारे यहाँ।
मार्च
हम चाहते हैं हमारे यहाँ नए उद्योग लगें और बाहर से लोग ज़्यादा आना जाना हो, पर्यटन का विकास हो हमारे यहाँ, जिससे कि यहाँ के लोगों की जो माली हालत कुछ ठीक हो। गाँव में जो आदमी की मूलभूत सुविधाएं हैं वो ठीक होना चाहिए। बिजली, पानी, सड़क के साथ बच्चों को शिक्षा भी बहुत ज़रूरी है।
और हर आदमी को स्वास्थ्य के लिए ये हम चाहते हैं कि जो भी सरकार ने काम किए हैं और अब जो मेडिकल कॉलेज बन जाएंगे उनसे जो विशेषज्ञ वगैरह हमारे यहाँ आएंगे और जो हमारा इंफ्रास्ट्रक्चर पहले से मौजूद है जिला अस्पताल का, उसमें जो सुविधाएं थी पहले से वो सब सुचारू रूप से चलने लगेंगी।
डॉक्टर साहब, आप डॉक्टर हैं और डॉक्टर के नाते आप हर चीज़ को समझते भी बहुत अच्छी तरह से होंगे स्वास्थ्य से जुड़ी हुई चीज़ों को लेकर। हम लोग देखते भी हैं आप जगह जगह अपनी बात रखते भी हैं। शौचालय, क्योंकि लोग चर्चा नहीं करते हैं, मौजूदा सरकार ने शौचालय पर बहुत फोकस किया, क्या परिवर्तन देखा शौचालय का मरीजों का और एक नया अनुभव
देखिए, स्वच्छता, मोदी जी का एक जो है नारा है स्वच्छता, स्वच्छ भारत। हमें अगर स्वच्छ भारत बनाना है तो ये चीज़ जो आपने कहा शौचालय, घर घर शौचालय होना चाहिए। आप देखिए महिलाएं पहले कितनी परेशानियां उठाती थी, बच्चियां कितनी परेशानी उठाती थी गांव में। तो पहले कुछ गिने चुने लोगों के पास शौचालय, वो भी खुले शौचालय हुआ करते थे। तो अब जो सरकार ने अभी जो शौचालय की जो लोगों को अनुदान दिया है और इससे गांव में अभी जाइए आप अच्छे घरों में सभी जगह, और मैं पूछता हूँ मरीजों से कई बार कि भाई आपके यहाँ शौचालय की दिक्कत है कहीं कुछ, तो बहुत खुश हैं लोग इससे। और मैं चाहता हूँ ये और इस तरह की जो है अनुदान राशि आती रहे लोगों को और धीरे धीरे हर घर में शौचालय हो जाए।
डॉक्टर साहब, आपने आवेदन किया है, टिकट मांग रहे हैं आप लोग, राजनीति और डॉक्टर, मतलब आप एक तरफ से समाज सेवा में भी काम कर रहे हैं।
हम्म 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 हम्म। नहीं देखिए, मैं, मैं पिछले तीस सालों से यहाँ पर तीस वर्षों से एक विशेषज्ञ के रूप में काम कर रहा हूँ। और मैं जब कॉलेज लाइफ में था, मैं बहुत दबंग छात्र नेता था।
जी।
मैंने 1990 में जबलपुर का सेंट्रल जेल रात को ढाई बजे खुलवा लिया था एसपी साहब को चैलेंज करके।
जी।
क्यों? मैं सत्य के साथ था, ठीक है ना। तो वैसी दबंगी नहीं, लेकिन सत्य जब हमारे साथ होता है, और हमारा भाजपा का शासन था उस समय, माननीय सुंदरलाल जी पटवा उस समय मुख्यमंत्री हुआ करते, तो हमने उस समय बहुत आंदोलन किए, बहुत सफल राजनीति में भी अपना योगदान रहा वहाँ पर हमारे उस समय की भाजपा के साथ। ये मेरा चूँकि मूल जनपद है और मेरे फादर के कहने पर मैं यहाँ प्रैक्टिस करने आया और यहाँ बस गया, लोगों का बहुत स्नेह मिला, काम देखा यहाँ पर, यहाँ के लोगों की ज़रूरत को देखा और फिर मैं यहाँ से गया नहीं। और तीस वर्षों से सेवा करते करते अब लोगों का मुझसे जो है पिछले कुछ सालों से ये अनुरोध था कि आप आगे आएँ और जो है जनता का जो आवेदन मैंने स्वीकार किया। पिछले पाँच वर्ष पहले भी मेरे साथ ये नौबत आई थी कि मुझे चुनाव लड़ने कहा गया था, लेकिन मैंने उस समय इसको स्वीकारा नहीं था। मैं मानसिक रूप से अपनी चिकित्सा क्षेत्र को छोड़ने को तैयार नहीं था, लेकिन आज भी नहीं छोड़ूंगा, काम करता रहूँगा। लेकिन मेरे पास जो दूसरी विधा नेतृत्व क्षमता की है और दूसरी बात इस ज़िले की जो बदहाली है वो देख करके मैं हमेशा लोगों से कहता हूँ, तीस साल में कोई बहुत बदलाव मैंने ऐसा नहीं देखा है। नेता हमारा शहर में पब्लिक के साथ खड़ा नहीं होता है, जनता की समस्याओं में नेता सहभागिता नहीं निभाते हैं।
हम चाहते हैं कि ऐसा नेता हो शहर में जो जनता के बीच आए, जनता और प्रशासन के बीच सामंजस्य बनाए, उनकी समस्याओं को मिलजुल करके उसमें अपना जो योगदान दे।
इन इन पाँच सालों में डॉक्टर साहब Lalitpur कितना बदला? कुछ किया गया है कि नहीं किया गया?
क्यों नहीं आपने देखा नहीं? अभी आप बात कर रहे थे मेडिकल कॉलेज हमारा मेडिकल कॉलेज आ गया है, एयरपोर्ट आने वाला है, उसका भी काम अभी मैप वगैरह तैयार हो गया पूरा, बल्क ड्रग पार्क उसकी भी पूरी योजना अभी जो है तैयार हो चुकी है।
एयरपोर्ट, सड़कों पर भी फोकस हुआ है।
सड़कें तो वो देखिए अभी बरसात में ख़राब हो जाती हैं, अब ठीक हो जाएंगी। सड़कें तो हर जगह का ये ये तो टेक्निकल चीज़ें हैं, हो जाएगी, वो भी ठीक हो जाएंगी। सड़कों पर भी काम हो रहा, हर गांव में पहुंच मार्ग बन रहे हैं, गांव में बहुत विकास हुआ है। लेकिन हमारे ज़िले की जो बदहाली इतनी पिछले कई सालों की थी, उसको ठीक होने में समय तो निश्चित लगेगा। और भाजपा सरकार इसी तरह फिर से आई आएगी, निश्चित आएगी, तो जो बचे हुए काम हैं वो ज़रूर पूरे होंगे।
योगी जी का नेतृत्व ठीक रहा कि
बहुत अच्छा। देखिए योगी जी को किसी से कोई मतलब नहीं, कोई स्वार्थ नहीं। आज कोई कह नहीं सकता पिछले पाँच सालों में एक कोई भ्रष्टाचार उनके नाम या उनके किसी जो है मंत्री के नाम ऐसा कोई भ्रष्टाचार का आरोप लगा हो। और बिल्कुल द्वारा उनको मुख्यमंत्री बनना चाहिए। और हमारे प्रदेश में योगी जी और केंद्र में मोदी जी, ये दोनों योगी हैं हमारे लिए, तो दोनों योगी हैं।
डॉक्टर साहब आखिरी प्रश्न और होगा कि मौजूदा सरकार की में कितनी गुंडागिर्दी कम हुई?
हम्म, हम्म।
क्योंकि आप डॉक्टर हैं, कई बार ऐसा होता होगा कि आपके साथ ही कोई बदतमीजी हो जाए, गुंडागिर्दी करते होंगे लोग पहले। कितना बदल गया गुंडागिर्दी के मामले में? वही सबसे बड़ा मुद्दा है प्रदेश में आज के समय।
बिल्कुल आपने सही कहा। जब आ, पिछले कई वर्षों में मैं देखता था भाजपा शासन के पहले कि उत्तर प्रदेश, बिहार, ये सब आ, पहले से ये बदनाम है इन मामलों में। अगर मेरे कोई साथी मुझसे पूछते कि आप उत्तर प्रदेश में, अरे वहाँ तो बहुत करते, तो वो स्थिति बदली इन पाँच सालों में। मैं किसी का व्यक्ति विशेष का नाम नहीं लूँगा, लेकिन वो सुरक्षा की भावना बहुत बड़ी है हमारे प्रदेश में और हमारे जनपद में। हर जगह देखा जाए सुरक्षा की भावना हम लोगों के अंदर खुद एक, मतलब हम लोग सुरक्षित महसूस करते हैं। और जहाँ तक हम लोगों की बात है तो वो हम लोग भगवान के पास है, हमारे पास ऐसा कुछ कोई किसी का आ, कभी केस नहीं आया कि कोई दुर्व्यवहार करे। लेकिन हाँ, डॉक्टरों के साथ प्रदेश में, देश में कई जगह ऐसी घटनाएं होती रहती हैं और इन पाँच सालों में इन सब चीज़ों से काफ़ी हम लोग सुरक्षित रहे हैं।
महंगाई को कैसे देखते हैं?
समय बढ़ रहा है, आय बढ़ रही है, हर चीज़ महंगी हो रही है, महंगाई भी हो रही है। जैसे लोग, जैसे पहले जो लोग सौ रुपये कमाता था वो पाँच सौ, एक हज़ार रुपये कमाता है, वैसे ही महंगाई। ये देखिए, ये तो इंडेक्स चलती है, तो इस इंडेक्स के हिसाब से अगर महंगाई को देखा जाए तो वो सब जायज़ है। बस ये कि लोग हमारी अपनी चीज़ को नहीं देखते हैं, दूसरे का देखते हैं। हमारी आय भी बढ़ जाती है। वो सब, मेरी पहले फ़ीस पचास रुपये थी, आज मेरी फ़ीस ज़्यादा है। तो ऐसा हर आदमी की आय बढ़ती है, महंगाई निश्चित रूप समय के साथ बढ़ती है। और महंगाई का एक कोई कारण नहीं है, महंगाई में जनता भी शामिल है। जनता ने एक न्यूज़ सुनती है, अमूल का दूध महंगा हो गया तो हमारा दूध वाला भी दूध महंगा कर देता है।
तो जनता भी उसमें जिम्मेवार है। अकेला सरकार कहाँ तक लगाम लगाएगी? अब कोई ने कालाबाजारी कर ली तो उसके लिए क्या करेंगे? ये किसकी नीयत खराब है? इसमें जनता, व्यापारी की नीयत खराब हो जाती ना। तो ठीक है, बट सरकार कोशिश कर रही है कि महंगाई नियंत्रित हो और लोगों को जो ज़रूरत की चीज़ें हैं वो सस्ती दरों पर मिलती रहें।
ये डॉक्टर राजकुमार जैन जी थे जो अपने विचार रख रहे थे। आपने सुना ही होगा, उनके विचारों में अपनी बात क्लियर करते हैं, सही तरीके से अपनी बात रखते हुए नजर आते हैं। कई बार हमने उनको सुना है और हम कोशिश करते हैं कि आप भी कुछ कोई भी वीडियो डालें उसको हम जरूर सुने। कोविड को लेके बहुत सतर्क किया लोगों के लिए सेकेंड वेव में लोग काफ़ी हद तक वीडियो देखकर सतर्क भी हुए, उसका परिणाम भी मिला कि आज हम और आप बहुत सारे सुरक्षित हैं Lalitpur में।
बहुत इलाज भी किया, बहुत इलाज भी किया।
हम आशा करते हैं कि डॉक्टर साहब को टिकट मिले, डॉक्टर साहब यहाँ से प्रत्याशी बनो। ऐसे पढ़े लिखे लोगों के लिए जरूरी है राजनीति में आना। डॉक्टर साहब प्रयास कर रहे हैं, सफलता ऊपर वालों की वो है कि अगर नेतृत्व चाहेगा तो होगा।
इच्छा ऊपर वाले की है। नहीं, मेरा जनता को संदेश है, पहले तो सबसे पहले हमारे सामने जो कोरोना का भी थर्ड वेव चल रहा है, मैं सभी से अपील करता हूँ, मास्क लगा के रखें, सफाई रखें, समय समय पर हाथ धोएं, आपस में दो मीटर की दूरी बनाकर रखें और चुनाव पे जब आपका मतदान करने जाएं तो पूरी सावधानी बरतें, लेकिन वोट ज़रूर डालें। ये वोट आपका बहुत कीमती होता है। वोट अच्छे व्यक्ति को दें, योग्य व्यक्ति को दें, जाति पाति पर वोट ना दें।